अस्सलामुअलैकुम। DefinitionsinUrdu में एक बार फिर आपको खुश आमदीद करते हैं। आज जो हम पढ़ने वाले डेफिनेशन वो है Transistors की डेफिनेशन। Transistor होता क्या है, तो डेफिनेशन से स्टार्ट करते हैं। It is a semiconductor which consist of a thin central layer of one type of semiconductor material sandwich between two relatively thick pieces of other. मतलब तीन टाइप्स हमने पढ़ी पिछली वीडियोस में, positive, negative and again positive. अच्छा, ये तीन टाइप्स हैं। अगर इन तीन टाइप्स को हम इस तरह से सैंडविच करके पैक कर दें, जैसे इन्होंने डेफिनेशन में बताया है, तो ये कहलाता है एक Transistor. अच्छा, Transistor की तीन टर्मिनल्स होते हैं, यानी कि एक होता है हमारे पास बेस, फिर इमिटर और फिर कलेक्टर। अच्छा, तीन आपने अगर Transistor देखा हो एक रियल लाइफ में, एक छोटा सा इंस्ट्रूमेंट सा होता है कि तीन तार होते हैं जिसमें समझ लें, तो ये होता है Transistor. अच्छा, Transistor की खसूसियत क्या होती है, Transistor किस लिए यूज़ किया जाता है? बेसिकली Transistor जो है एक लो वोल्टेज को कंट्रोल करते हुए या लो करंट को कंट्रोल करते हुए हाई करंट को कंट्रोल कर लेता है। यानी कि अगर हम किसी को लो करंट या लो वोल्टेज अप्लाई करते हैं तो उससे हम हाई करंट या हाई वोल्टेज को कंट्रोल करते हैं। तो ये होता है बेसिक फंक्शन Transistor का। अच्छा, अब Transistor की अगर हम सिंबल की बात करें, Transistor का सिंबल किस तरह से होता है? Transistor का सिंबल होता है कुछ इस तरह से। Transistor का ये हो गया, तो एक सर्कल में पैक होता है अमूमन ये, बल्कि ये Transistor का सिंबल हो गया हमारे पास। Transistor के सिंबल की बात कर ली हमने, Transistor की रफ डायग्राम की बात कर ली, तीन एलिमेंट्स होते हैं Transistor के, बेस, एमिटर और कलेक्टर, वो पढ़ लिया हमने। अच्छा, ये इस्तेमाल किस लिए होता है? लो वोल्टेज को कंट्रोल करते हुए हाई वोल्टेज को कंट्रोल करता है। अब इसकी अगर हम एप्लीकेशंस की बात करें तो एप्लीकेशन इसकी कुछ इस तरह से है, यानी कि एम्पलीफायर्स में यूज़ होता है, सर्किट्स में यूज़ होता है, अच्छा डिज़ाइनिंग में यूज़ किया जाता है, मतलब सिस्टम डिज़ाइनिंग में। मुराद ये कि अगर कोई इमरजेंसी सिस्टम आपको डिज़ाइन करना है कि बिल फर्ज इस तरह का, तो उसमें हम Transistors को यूज़ करते हैं। इसके डिफरेंट मुख्तलिफ एप्लीकेशंस हैं थ्रू आउट द वर्ल्ड, इसकी डिफरेंट टाइप्स होती हैं, लेकिन बेसिक जो प्रिंसिपल है वो हमने समझाने की कोशिश करी है। तीन एलिमेंट्स होते हैं, तीन उसके टर्मिनल्स होते हैं, और ये इसका सिंबल आ गया यहाँ पे। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। Like करें, Subscribe करें और Comment बॉक्स में हमें अपनी कीमती राय से ज़रूर आगाह करें। शुक्रिया।